हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। गाइस, neet ug के थ्रू जो स्टूडेंट्स mbbs, BDS, BAMS, BMS और अदर आयुष कोर्सेज जो है उनमें एडमिशन लेते हैं, आपने सुना होगा काफ़ी सारे स्कैम फर्जीवाड़े पकड़े गए हैं। ठीक है, कुछ स्टूडेंट्स ने बिना नीट क्वालिफाई किए भी एडमिशन ले लिया, जो कि पॉसिबिलिटी नहीं है, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे पकड़े गए हैं। तो और भी मामले गाइस अब सामने आ रहे हैं। सरकारी कॉलेज में mbbs सीट दिलाने के नाम पर 11.41 लाख की ठगी की गई है और ये रिसेंट की न्यूज़ है। mbbs के एडमिशन के और फर्जीवाड़े काफ़ी सामने आए हैं। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। यदि आप neet ug 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं और यदि आपने 2022 का एग्जाम दिया था तो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी इन्फॉर्मेशन, क्योंकि 2022 की कट ऑफ आप जान चुके हैं। ठीक है, और जो एडमिशन हो रही है, हाँ, जो ओनली क्वालिफाइंग मार्क्स है एडमिशन उन पर भी हो रहे हैं और उन क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी mbbs सीट मिल रही है। तो गाइज, लेकिन ये आपको ज़रूर देखना है कि जो सीट मिली है वो किस टाइप की सीट है, गवर्नमेंट सीट है, प्राइवेट है या फिर मैनेजमेंट कोटा की सीट है। ठीक है, क्योंकि मैनेजमेंट कोटा की सीटों की अगर आप बात करेंगे, एनआरआई सीटों की बात करेंगे, प्राइवेट कॉलेजेस की सीटों की बात करेंगे, तो ओनली क्वालिफाइंग मार्क्स पर भी कॉलेज आपको मिले हैं, लेकिन उनकी फ़ीस देखना कि फ़ीस कितनी होगी। ठीक है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम जो है स्टूडेंट्स को काफ़ी ज़्यादा होती है। तो mbbs की जो सीट है पहले ही बेची गई है, ये बोला जा रहा है। तो ये मामला जो है पुलिस में आ चुका है। तो आज मैं इस वीडियो में यही आपको बताने वाली हूँ। एक नया मामला शिकायत जो है स्टूडेंट के थ्रू ही दर्ज कराई गई है। अब तक क्या हो रहा था, सीबीआई जांच हो रही थी और जांच के थ्रू जो है पुलिस स्टूडेंट्स को पकड़ रही थी, लेकिन अब स्टूडेंट पुलिस के पास गया है। तो देखिए क्या इन्फॉर्मेशन है, ये पूरी न्यूज़ क्या है, आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो आगे चलने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको neet ug से रिलेटेड की हर टाइप की इंफॉर्मेशन, ऑफिशियल इंफॉर्मेशन, फर्जीवाड़ा information, all type of information आपको यहाँ पर अवेलेबल करवाई जाएगी। 2023 का एप्लीकेशन फॉर्म और जो एग्जाम डेट सेवन्थ में अनाउंस हो चुकी है, रिजल्ट तीस जून आपकी अनाउंसमेंट है। ठीक है, और काउंसलिंग कट ऑफ का जो प्रोसेस रहेगा फुल अप टू डेट आपको इस चैनल के थ्रू इन्फॉर्म किया जाएगा। अब गाइज हम बात करते हैं सरकारी कॉलेज में mbbs सीट दिलाने के नाम पर साढ़े ग्यारह लाख की ठगी हुई है। कैसे ये ठगी हुई तो देखिए, तो जो स्टूडेंट है उनने पुलिस में कंप्लेंट दर्ज कराई है, mbbs के लिए है गाइज। ये पुलिस ने बताया कि परिवादी श्री गंगानगर से है। उसने अपने लिखित शिकायत में बताया कि उसकी बेटी ने नीट 2021 की परीक्षा उत्तीर्ण की, उसके बाद जिन कॉलेज में एडमिशन मिलने की संभावना थी वहां पर काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया। वो जगह जगह जा भी रही थी। इसी दौरान उन्हें फ्रॉड मिला जिसने सरकारी कॉलेज में दाखिलों का भरोसा दिलाया। ठीक है, राजधानी के संजय सर्किल थाना इलाके में mbbs एडमिशन फ्रॉड केस का आ, केस दर्ज कराया गया है। दर्ज शिकायत में बताया गया कि नीट आ, की परीक्षा उत्तीर्ण कर श्री गंगानगर की एक छात्रा का सरकारी कॉलेज में mbbs में एडमिशन कराने का सपना दिखा 11.41 लाख रुपए ठग लिए गए। ठगी की वारदात को लेकर छात्रा के पिता ने मंगलवार देर रात पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। प्रकरण की जांच संजय सर्कल थाना अधिकारी मोहम्मद शफीक खान कह रहे हैं। पुलिस ने बताया कि परिवादी की बेटी ने नीट की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद जिन कॉलेज में mbbs में एडमिशन मिलने की संभावना थी वहां पर काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया। जनवरी माह में दिल्ली से यश चतुर्वेदी नाम के एक व्यक्ति ने फ़ोन कर परिवादी की बेटी का एडमिशन राजस्थान के किसी भी सरकारी कॉलेज में मैनेजमेंट सीट पर mbbs में कराने का आश्वासन दिया। फ्रॉड ने परिवादी और उसकी बेटी को दिल्ली आकर मिलने के लिए कहा, जिस पर फरवरी माह में परिवादी अपनी बेटी को लेकर यश चतुर्वेदी के नई दिल्ली स्थित कार्यालय पहुंचा, जहां यश चतुर्वेदी ने परिवार के बेटी के तमाम दस्तावेज अपने पास रख लिए और भीलवाड़ा के सरकारी कॉलेज में mbbs में एडमिशन कराने का आश्वासन दिया। साथ ही कॉलेज फीस और काउंसलिंग फीस के नाम पर 11.41 लाख रुपए की मांग की। फर्जी अलॉटमेंट लेटर दिखा शुरू की ठगी। मार्च 2022 में यश चतुर्वेदी के कार्यालय से चारू नामक एक महिला ने परिवादी को फ़ोन कर खुद को यश की पीए बताया और परिवादी की बेटी का एडमिशन संबंधित अलॉटमेंट लेटर व्हाट्सएप पर भेजकर कुछ राशि खाते में ऑनलाइन ट्रांसफ़र करने को कहा। उसके बाद अप्रैल माह में यश ने परिवादी को फ़ोन कर श्री गंगानगर से जयपुर बुलाया और RUHS जयपुर में आयोजित होने वाली तीसरी राउंड की काउंसलिंग के जरिए भीलवाड़ा के सरकारी कॉलेज में mbbs में एडमिशन कराने की बात की। दिलासा दे ठगे लाखों। जयपुर में ठग ने परिवादी और उसकी बेटी को एक होटल में बुलाया और अलॉटमेंट लेटर व एडमिशन के दस्तावेज दिखाकर लाखों रुपए की राशि अपने खाते में ट्रांसफर करवा ली। साथ ही यश ने दो दिन में भीलवाड़ा के सरकारी कॉलेज में mbbs में एडमिशन हो जाने की बात कह एडमिशन फीस की रसीद शाम तक देने की बात कही। दो दिन बीत जाने के बाद जब परिवादी ने यश को फ़ोन कर एडमिशन फीस की रसीद और एडमिशन के बारे में बात, बात नहीं की तो यश ने कुछ दिन इंतजार करने को कहा। एक महीना बीत जाने के बाद भी परिवादी की बेटी के लिए एडमिशन को लेकर यश ने कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं दिया और साथ ही अपने तमाम मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ कर लिए। इस तरह चला ठगी का पता। ठग के बदलते सुर पर परिवादी को शक हुआ। फिर उन्होंने उन अलॉटमेंट लेटर के बारे में भीलवाड़ा स्थित सरकारी कॉलेज से जानकारी जुटाई जो उसने भेजे थे। तभी पता चला कि अलॉटमेंट लेटर भी फर्जी था। इसके बाद यश ने परिवादी का व्हाट्सएप मैसेज भेजकर उससे ली गई तमाम राशि वापस लौटने का आश्वासन दिया और नवंबर माह में यश ने राशि लौटाने से इनकार कर दिया। इस तरह से ठगी का शिकार होने के बाद परिवादी ने मंगलवार को संजय सर्कल थाने में धोखाधड़ी का मामला दर्ज करवाया। फिलहाल पुलिस ने प्रकरण दर्ज कर आरोपी की तलाश करना शुरू किया है। तो गाइज़ ये थी बड़ी न्यूज़।
तो गाइज़ ये एडमिशन 2021 में होना था और 2022 की काउंसलिंग भी निकल चुकी है। आ, जो पिता थे उनको लगा 2022 की काउंसलिंग में करवा देंगे, लेकिन अब नहीं हो पाया। जब फाइनल नहीं हो पाया तो अब जाकर जो है पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। ठीक है, एक बड़ा स्कैम है। तो ये बच्चों के लिए भी और उनके पेरेंट्स के लिए भी एक सीख है कि ऐसे कभी भी एडमिशन नहीं होता है। जो काउंसलिंग होगी डायरेक्ट काउंसलिंग होगी, आप डायरेक्ट काउंसलिंग में इंटरेक्ट होंगे, किसी भी थर्ड पर्सन को आपको आपको विश्वास नहीं करना है। एनएमसी के थ्रू ऑफिशियल नोटिस तक जारी किया जाता है कि ऐसे फर्जीवाड़े चल रहे हैं। 2022 की काउंसलिंग चल रही थी, काउंसलिंग से पहले भी एनएमसी ने ऑफिशियल नोटिस जारी किया था, जो कि मैंने आपको इन्फॉर्म कर दिया था। आफ्टर दैट आप लोग अगर ऐसी गलती करते हैं तो जो है काफ़ी ज़्यादा नुकसान आपको सहना पड़ सकता है। तो ये आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। आपकी क्या राय है इस पर कि जो परिवार ने, जो फैमिली ने किया, क्या वो सही किया कि उनने बिना कुछ जांचे सोचे समझे बिना काउंसलिंग के ऐसे किसी थर्ड पार्टी को पैसे दे दिए? ठीक है, सही किया या फिर नहीं किया, आपकी जो भी राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.